आज की इस क्लास के अंतर्गत हम चुंबक का चुंबकत्व क्या होता है इसको बहुत ही बारीकी से जानने वाले हैं। संपूर्ण जानकारी जो भी आपको बताया जाएगा विथ प्रैक्टिकल समझाया जाएगा, यानी प्रैक्टिकल के साथ आपको सारी बातें समझाने वाले हैं। तो देखिए चुंबक का चुंबकत्व क्या होता है, तो ध्यान से समझिएगा। एक चीज़ आप यहाँ पर देखिए, ये है लोहे की बनी हुई एक वस्तु, ठीक है, बहुत बड़ी है। और यहाँ पर देखिए ये चुंबक है। चुंबक किसे कहते हैं कि जो लोहे की बनी हुई वस्तुओं को, निकिल से बनी हुई वस्तुओं को, कोबाल्ट से बनी हुई वस्तुओं को अपनी ओर खींच ले, उसे कहते हैं चुंबक। अब रही बात चुंबक के चुंबकत्व की, तो पहले आप यहाँ से देखिए, जैसे ही मैंने इसके पास इसको लेकर गया तो थोड़ा सा बड़ा था इसलिए ये हचक नहीं पाया इसे, तो देखिए पर लेकिन देखिए अब ये चिपक गया है, देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है। तो इसी को कहते हैं चुंबक का चुंबकत्व। तो जो चुंबक का, का किसी भी पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण, चाहे भले ये छोटी से छोटी चुंबक आप क्यों ना लेंगे, फिर भी ये, ये भी इसे खींचने का प्रयास करेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा ज़्यादा छोटा हो गया है। इस तरह से कोई भी चुंबक आप ले सकते हैं, तो ये इसी को कहते हैं चुंबक का चुंबकत्व। तो चुंबक का पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण ही चुंबक का चुंबकत्व कहलाता है। अब ये तो क्लियर हो गया कि चुंबक का चुंबकत्व क्या है, कोई भी पदार्थों को अपनी ओर खींचेगा, वो आकर्षित करेगा, तो ये तो गया चुंबक का चुंबकत्व। पर इसके बाद में देखिए यहाँ पर कुछ बातें लिखी है नोट करने योग्य। किसी भी चुंबक के सिरों पर अर्थात उसके ध्रुवों पर, अब ध्रुव कौन है, इस पर दो सिरे आपको नजर आ रहे हैं चुंबक के, एक तरफ एन लिखा हुआ है, एक तरफ एस लिखा हुआ है। इस चुंबक में भी एन लिखा है और एस लिखा हुआ है। तो इन चुंबकों में आप गौर से देखिएगा तो इनका सबसे अधिक चुंबकत्व होता है किन पर, सिरों पर, यानी कि ध्रुवों पर। यदि हम यहाँ पर देखिए ये तुरंत हचक लेगा, पर यही चुंबक को मैं यदि बीच में लूँगा तो इस तरह से ये हचक नहीं पाएगा। देखिए यहीं पर आ रहा है, देखिए सिरों पर, देखिए गौर से देखिए, देखिए ये, तो इसे कहते हैं सिरों पर। तो किसी भी चुंबक के सिरों पर अर्थात उसके ध्रुवों पर सबसे अधिक चुंबकत्व होता है, और बीच में क्या होता है, सबसे कम। देखिए ये, ठीक है। और यही चीज़ मैं यदि यहाँ पर ले जाऊँ तो ये अपना आप ऑटोमेटिकली इसको खड़ा कर लिया। और इसके आगे देखिए एक और महत्वपूर्ण बिंदु लिखा हुआ है कि एक छड़ चुंबक है, इसको हम स्वतंत्र लटकाएंगे तो यहाँ हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहरेगी, क्योंकि इसका देखिए नाम ही एन एस इसके ऊपर से ही रखा गया है। एन का मतलब है उत्तरी दिशा दर्शाएगा, एस का मतलब है दक्षिणी दिशा बताएगा, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है। तो यही क्या है, छड़ चुंबक को स्वतंत्र रूप से लटकाया जाएगा तो वहाँ हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहरती है। तो आज मैंने आपको बताया चुंबक का चुंबकत्व क्या होता है, कि कोई भी चुंबक है वहाँ किसी भी पदार्थों को, वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करेगी, उसके इस गुण को ही क्या कहते हैं, चुंबक का चुंबकत्व कहते हैं, ठीक है। और किसी भी चुंबक के सिरों पर अर्थात उसके ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा चुंबकत्व पाया जाएगा और मध्य में सबसे कम पाया जाएगा, ठीक है। छड़ चुंबक को स्वतंत्र रूप से लटकाएंगे तो वहाँ हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहरेगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक आप इसे अच्छे से कवर करिएगा।